मुझे और मेरे बच्चों को sweet dish बहुत ही पसंद है I think आप सबको भी sweet खाना बहुत ही अच्छा लगता होगा लेकिन उसे बनाने की process थोड़ी सी लंबी हो जाती है इसलिए हम आलास खा जाते हैं और इसे नहीं बनाते हैं लेकिन आज मैं आपके लिए ऐसी recipe लेके आई हूँ जो फटा-फट से बन जाएगी उसे बनाने में भी आपको मज़ा आएगा और खाने में भी तो चलिए फटा-फट से recipe स्टार्ट करते हैं तो यहां पे मैंने ले लिया है एक non-stick pan और gas की flame को मैंने on कर दिया है gas की flame में यहां पे हमें low रखनी है और अब इसके अंदर add करेंगे एक चमच गी गी थोड़ा सा melt हो जाए फिर उसके अंदर add करेंगे काजू बदाम यहां पे मैंने थोड़े से काजू और थोड़े से बदाम लिये हैं इसकी quantity आप कम ज़्यादा कर सकते हो 2-3 मिनिट में हमारे काजू बदाम अच्छे से सिख जाएंगे और यह देखिए काजू बदाम हमारे ready हो चुके हैं और अब इसे निकाल लेते हैं कटोरी में और अब इसी पैन के अंदर हम लेंगे दूद तो यहाँ पे दूद हमने ले लिया है 500 ml और इसे भी हम गरम कर लेंगे दूद को हम पहले एकदम high flame पे गरम कर लेंगे जब तक कि इसके अंदर एक उबाल ना आ जाए दूद के अंदर अच्छा खासा ओबाल आ जाए फिर इसके अंदर एड कर देंगे एक चुटकी फर के केसर केसर डानने से इसका टेस्ट तो बढ़िया आएगा ही लेकिन इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा तो अगर आपके पास केसर है तो ज़रूर डाले तो चली अब इस पैन को हम सिफ्ट कर देते हैं दूसरे वाले गेस के उपर और इस वाले गेस के उपर मैंने चड़ा दिया है एक तवा तवा को मैंने गरम करने के लिए रख दिया है और मैं लेके आ गई हूँ ब्रेड कल मैंने सेंड़िच बनाई थी तो ब्रेड बच गई थी तो मैंने सोचा कि इसी का आज यूज कर गए अच्छी सी एक स्विट डिश बना लेते हैं तो ब्रेड का भी यूज हो जाएगा और अच्छी सी स्विट डिश भी बन जाएगी तो सबसे पहले हम bread की sides को हटा देंगे क्योंकि ये sides खाने में आती है तो अच्छी नहीं लगती है क्योंकि ये थोड़ी सी hard होती है तो इसे हमें हटाना होगा लेकिन इसको हम फैक नहीं देंगे इससे हम bread crumbs बना सकते हैं और different different recipe में इसका हम use कर सकते हैं तो चलिए इंगा पे bread की sides को मैंने हटा लिया है और इस तरह bread को हम square pieces में cut कर लेंगे तो जितनी भी bread हमें चाहिए उतनी bread को हम इस तरह ready कर लेंगे बीच बीच में हम दूद को भी रेखते रहेंगे जिसे हमने side में उबलने के लिए छोड़ दिया है gas की flame यहां पे हमने एकदम low रखी है क्योंकि दूद उबल के बाहर ना आ जाए और इसे एकदम low flame में हमें पकाने के लिए छोड़ देना है क्योंकि दूद जितना पकेगा उतना गाड़ा होगा और यह हमारी जो recipe है वो बहुत ही बढ़िया बनेगी तो चलिए यहां पे bread भी कट हो चुकी है और इसे हम सेक लेंगे तो तवे पर मैंने थोड़ा सा गी लगाया है और यह bread को हमें एकदम low flame पे दोनों तरफ से अच्छे से golden brown होने तक सेक लेना है यहां पे हमें इसे fry नहीं करना है थोड़ा थोड़ा गी लगा के इसे हम एकदम low flame पे अच्छे से सेक लेंगे तो यह देखिए bread भी हमारी सीख गई है bread को हमें एकदम crispy होने तक सेक ना है और flame हमें एकदम low रखनी है flame थोड़ी सी भी हाय होगी तो bread हमारी जल जाएगी और यह जो हमारे sweet dish बन रही है उसका taste भी खराब हो जाएगा तो बिल्कुल भी जलदबाजी ना करें और एकदम low flame पे उसे सेक ले bread को सीखने में जादा time नहीं लगता है एक से दो मिनिट में दोनों तरफ से अच्छे से सीख जाएगी तो चलिए bread का काम भी खतम हो चुका है और इस slice को भी हम संभाल के रख देते हैं दूसरी recipe के लिए तो चलिए अब pan को shift कर देते हैं बड़े बाली flame के उपर और यह देख सकते हो आप कि हमारा दूत का color कितना बड़ी आया है और यह थोड़ा सा गाड़ा भी हो चुका है और अब इसके अंदर add करेंगे चीनी तो चीनी हम अपने taste के according इसके अंदर add करेंगे आपको जितना मीठा पसंद है उतनी चीनी आप इसके अंदर add कीजिए और इसे अच्छे से mix कर लेंगे इसे हम एकदम low flame पर फिर से उबलने के लिए छोड़ देंगे ताकि चीनी अच्छे से melt हो जाए चीनी melt हो रही है तब तक हम यहाँ पर काजू बदाम जो हमने सेख के रखे थे उसे cut कर लेंगे इसे हमें एकदम छोटे pieces में नहीं cut करना है तो यह देखिए दूद भी हमारा अच्छे से उबल चुका है फिर से और शुगर भी अच्छे से melt हो चुकी है और अब इसके अंदर डाल लेंगे मावा मावा या नहीं खोया आप क्या बोलते हो इसे मुझे नहीं पता है लेकिन मैं तो इसे मावा ही बोलती हूँ यहाँ पर मैंने तकरीबन 100 ग्रम जितना मावा लिया है और इस दूद के अंदर मैंने इसे add कर दिया है और अब इस spatula की help से मावा को हमी तरह दबाके इसे दूद के अंदर अच्छे से mix कर लेंगे इसके अंदर मावा डालने से दूद और भी गड़ा हो जाएगा और यह जो दूद है हमारा एकदम रबडी जैसा बन जाएगा तो यह देखिए इसे एकदम low flame पे इस तरह हमें अच्छे से mix कर लेना है सब कुछ अच्छे से mix हो जाए फिर gas की flame को हम off कर देंगे तो यह हमारी रबडी बन गए एकदम ready हो चुकी है अब इसे assemble कर लेते हैं तो यहाँ मैंने ले लिया है एक काच का बाउल और उसके नीचे डाल दी है मैंने यह जो रबडी हमने बनाई थी वो और उसके उपर रख देंगे braid की slice जिसे हमने सेख के ready करके रखा था तो इस तरह braid की slice को इसके उपर रख देना है braid की slice रखने के बाद उसके उपर फिर से एक लेयर करेंगे रबडी का तो इस तरह braid की slice और रबडी के लेयर हमें बनाते जाना है चितनी भी आपने ब्रेट की slice बनाई है और अबड़ी बनाई है इसे इस तरह इसके अंदर set कर ले तो ये देखे सब कुछ अच्छे से set हो चुका है और अब इसके उपर डाल देंगे ट्रैफूर्स और डर्फिट्स डालने के बाद उसके उपर डाल देंगे थोड़े से रोस पेटल्स रोस पेटल्स डालने से इसका टेस्ट तो बहुत बढ़िया आता ही है लेकिन साथ साथ में ये देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगता है तो ये देखिए हमारे स्वीट डिश बनके एकदम रेडी है कितनी आसानी से और कितनी फटा फट से हमारे डिश बनके रेडी हो चुकी है लेकिन ये थंडी होगी तो खाने में और भी मज़ा आएगा तो इसे मैं रख देती हूँ फ्रीज में अचली मैंने इसे फ्रीजर में रखा है क्योंकि ये फटा फट से ठंडी हो जाए इसलिए तो आप चाओ तो फ्रीज में भी रख सकते हो तो चले आदा कंटा के लिए मैंने इसे रख दिया दा फ्रीजर में और ये दिखिए एकदम ठंडी ठंडी हमारी ये sweet dish एकदम ready हो चुकी है और अब इसके pieces कट कर लेंगे हैं तो इस तरह उसे square pieces में हम कट कर लेंगे तो अगर आपके पास भी कल की bread पड़ी है तो आप भी ये recipe try कर सकते हो यकीन मानिए ये taste में बहुत ही बढ़िया बनी थी और हम सबको तो बहुत ही पसंद आई इसे देखके कोई कहें नहीं सकता कि ये बची हुई bread से बनी हुई एक sweet dish है देखने में इतनी बढ़िया है और खाने में इतनी लाजवाब तो आप भी घर पे एक बार जरूर रहे करना तो चलिए इसे मैंने निकाल लिया है एक टेट के अंदर इसे देखकर तो किसी के भी मूँ में पानी आ जाएगा तो मेरे मूँ में तो अल्रेड़ी पानी आने लगा है तो चलिए मैं इसे taste करती हूँ के कैसे बनी है तो यह देखिए कितनी soft और कितनी tempting लग रही है यकीन मानिए बहुत ही बड़ी अबनी थी और मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी तो आप भी घर पे इसे एक बर जरूर ट्रै करना ओके तो मिलते हैं जल्दी नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई जैशी क्रश्न